वैसे तो देश में नशात तसक्री के नई से नई तरीकों को आपने सुना होगा मगर जो तरीका आज हम आपको बताने जा रहे हैं उसे सुनकर शायद आप भी हैरत में पढ़ जाएं फतेअबाद में लॉगडाउन में कोरोना संक्रमन रोकने को लेकर कानून की पालना सुनिश्चित करवाने के साथ साथ जीला पुलिस नशे का अवैद कारोबार करने वालों की भी धर पखड़ कर रही है ऐसे में CIA की टीम ने नाका बंदी के दौरण एक पिकप गाड़ी से 101 किलो कचरा डोडा पोस्ट बरामत कर दो यूफकों को गिरफतार किया है जिन्होंने पहले पिकप में इस नशेले पदार्द को रखा उसके बाद उसको तरबूजन से कवर कर दिया जिसको पुलिस ने अपनी चेकिंग कारवाई में पकड़ा तो वो भी इस तरीके को देखकर हैरान रह गई वहीं पकड़े गई यूफकों की पैचान याकोब निवासी बालसमन जिला हिसार और अंग्रिस और फगेजा निवासी ढाड़ी रूडी वाली एहरवां के रूप में हुई है डियस पी अजायब सिंग ने बताई कि आरूपियों से प्रात्मिक पूस्ताश के दौरान इन यूफकों ने बताई कि वो ये कच्रा डूडा पोस्त राजिस्थान के बिलवाड़ा के एक होटल से बीरे नामक व्यक्ति से लेकर आए है बहराल गिरफतार दुनों यूफकों को अदालत में पेश का नशाद तसकरी के नेटवर्फ में जुड़े अन्य आरूपियों की धर पकड़ के लिए पुलिस रिमार्ण पर लिया जाएगा सरी कैसे लारे थे किस विकलमें लाए थे और इनका लिया थे और राजस्तान के लिए और तर्बुज़ निचे पीकप जो गाड़ी अपले रहे रहे देख है पुलिस की माने तो CIA फतेहबाद की टीम SI महिंद्र सिंग के नेतरित में गश्ट के दरान गाउं एहरवां के पास पहुंची तो इसी दरान सामने से आ रहे पिक अप में सवारदो युवक पुलिस को देख कर गाड़ी छोड़ कर खेतों की तरब भागने लगे शक के अधार पर पुलिस ने दोनों युवकों को काबू कर पिक अप की तलाशी ली तो गाड़ी में भरे तरबुजों के नीचे पांच कट्टों से कुल 101 किलो कचरा डोड़ा पोस्ट बरामत हुआ दोनों आरूपियों को आज कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया जाएगा फत्यवास से राजेश भांबू की रिपोर्ट